वह यह ज अंक पर डिस्टिक बैसाली और भ्हार में आई हुए यहां पर कि अच्छी होथी ये और काफी एरिय में कि तमकु खेती है थो राके intentions र स्रह से में एकबर अन्रोध करता हूं थोड़ा सा दिखा है कितने एरिय में टमकूँ की खेती होती है पर तो आज यहां पे इस गाउं में एक प्रगतिशील किशान ने तो आपना जो smart value का जो प्रोडक्ट आई एग्रो लाइजर एग्रो वीरा अपनी खेती में तमागी खेती में इस्तेमाल किया है आए मिलते हैं उन से बाते करते हैं कि उनको क्या फायदा हुआ है और कीज तरीके से उन्होंने इस्तेमाल किया रहर उप का सब furry आहीं श्रीजवार पासवन जी आपने यह तमाकु की खेती आप पहले से करते आई हैं और यहां पर आपने खेती में जो अपना जो स्मार्ट वालु का प्रोडक्ट है एग्रॉलाइजर एग्रो वीरा किस तरीके से इस्तेमाल किया और खेती के पौन से भाग में अपने इस्तेमाल तोड़ा सा हमें बताएंगे और क्या आपको फाइदा हुआ है इसमें हम में मिला करके डाले मिट्टी उप्चार में दिया आप में अच्या जी दोनों में से दोनों अधना में फिर डिये भट आप दि बहुत अच्छा क्या खेस हैं ब्रद्द का में पोड़ का प्वार का वह थोड़ा भी दिखाए आप पहले और दिन पहले का सब्सक्ट ये यह आपने पहले पहले की रोपाई है तो यह आपको जो फाइदा मिला है तो यह देखेंगे आप कि भार अंड़ोद करता हूँ कि वे एक बार ओर दिखा हैं कितना अच्छा पत्ते का साय पत्ते का जो आकार है बढ़ा हुआ है और काफी पत्तों की संख्या भी है यह देखिए यहां पर अगर पत्ते की संख्या देखें तो इससे भी इससे भी अलग तुखान में हैं बहुत यह बहुत बढ़िया आपने मिट्टी में इस्तेमाल किया है मिट्टी उपचार में कि दिन पहले उसकी रोपाई हो चुकी थी इस खेत के बाद कि साथ दिन बाद रोपाई हुई है और साथ दिन बाद में भी काफी अची अज्ञी व्रदी पोदे की यहां पर देखी जारी है बहुत बढ़ी है तो मैंने इसका जोड नहीं है आपसे यह जानना चाहूंगा कि क्या यह इस्तेमाल करना चाहिए अपने अपने साथियों को इसको पूरा फेला दिये जहां न फेलाना था वहां फेला दिये यह हर जगर इस्तेमाल कर रहे हैं सिच्चाई में भी टपका तो ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद